हेलो दोस्तों, my youtube channel medicoadda पर आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस video में हम बात करने वाले हैं Ayush neet ug counseling 2020 के 2nd round के बारे में कि 2nd round का जो registration है वह कल से स्टार्ट हो जाएंगे और इस 2nd round में कौन-कौन से candidate जो हैं वो eligible हैं। 1st round में जिसने participate नहीं किया कि वह डायरेक्ट यानी कि 2nd round में participate कर सकता है या फिर नहीं, और जिसको 1st round में सीट अलॉट हो गई क्या वो भी यानी कि 2nd round में participate कर सकता है या फिर नहीं। तो इन्हीं सब के बारे में इस video में हम बात करने वाले हैं, इसलिए video इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए video के एंड तक बने रहे। ओके गाइस, और यदि हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपको ऐसे ही मेडिकल काउंसलिंग से रिलेटेड एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिलती रहेगी। तो ओके दोस्तों, स्टार्ट करते हैं video को बिना देर किए, video के एंड तक बने रहे। हेलो दोस्तों, तो सबसे पहले हम बात करते हैं 2nd round के शेड्यूल के बारे में। तो 2nd round का जो registration है वो कल से स्टार्ट हो जाएंगे, यानी कि 22 दिसंबर से 26 दिसंबर के बीच में आपको इसका registration करना है। लेकिन जिसने 1st round में registration कर लिया उसको 2nd round में registration करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जिसने 1st round में registration नहीं किया वही 2nd round में registration करना। ओके गाइस, तो आपको registration करना है। उसके बाद में आपको चॉइस फिलिंग करनी और आपकी जो चॉइस फिलिंग है वो 27 दिसंबर 2020 को ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगी। इसके लिए आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद में आपका रिजल्ट पब्लिश होगा 30 दिसंबर 2020 को। उसके बाद में आपको जो कॉलेज अलॉट हुई उस कॉलेज में जाकर आपको 31 दिसंबर से 9 जनवरी 2021 के बीच में आपको उसमें जाकर रिपोर्टिंग करवानी है। तो ये तो था आपका 2nd round का पूरा का पूरा शेड्यूल, जिसको आप Ayush counseling के A double triple C official website पर जाकर देख सकते हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं हम कि जो 1st round में participate नहीं किया क्या वह डायरेक्ट 2nd round में participate कर सकता है या फिर नहीं, और जिसको 1st round में सीट अलॉट हो गई क्या वो भी 2nd round में participate कर सकता है या फिर नहीं। तो दोस्तों, video को एंड तक देखते रहे, video को बिल्कुल भी स्किप ना करें, video इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि जिसने 1st round में participate नहीं किया वो 2nd round में डायरेक्ट participate कर सकता है, लेकिन उसको 2nd round में registration करना पड़ेगा और registration फीस जो है वो पे करनी पड़ेगी। दूसरी बात करते हैं, जिसको 1st round में सीट अलॉट हो गई है और उसने एडमिशन नहीं लिया तो वो भी 2nd round के लिए eligible है, वो भी 2nd round में participate कर सकता है। तीसरी बात करते हैं, जिसने यानी कि 1st round में सीट अलॉट हो गई है लेकिन उसने एडमिशन ले लिया और सीट को सरेंडर कर दिया तो वो भी यानी कि 2nd round के लिए eligible है। और मैंने सीट सरेंडर के ऊपर एक video बनाया था कि आपको कब से कब सीट सरेंडर करनी है, तो यदि आपने वो video देखा और आपने सीट सरेंडर कर दी तो आप 2nd round के लिए eligible हो।
और जिसको 1st round में यानी कि कॉलेज अलॉट नहीं है तो वो, वो तो वैसे भी यानी कि 2nd round के लिए eligible है, तो उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। ओके गाइस, लेकिन यदि आपने 1st round में सीट अलॉट हो गई, एडमिशन भी ले लिया और सीट भी सरेंडर नहीं की, तो फिर आप 2nd round के लिए eligible नहीं हो। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि कौन-कौन से candidate जो हैं वो 2nd round के लिए eligible है। तो अगर फिर भी आपको इससे रिलेटेड कोई डाउट है तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं, मेरे telegram चैनल पर भी आप जुड़ सकते हैं। फिर भी यदि आपकी प्रॉब्लम का कोई सॉल्यूशन नहीं होता है तो आप मुझे पर्सनल कांटेक्ट भी कर सकते हैं, आपकी पूरी पूरी सहायता की जाएगी। ओके दोस्तों, तो आज के video में यहाँ तक ही। आप हमारे साथ जुड़े रहे क्योंकि इस चैनल पर आपको ऐसे ही मेडिकल काउंसलिंग से रिलेटेड एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। तो यदि video अच्छा लगे तो video को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के पास इसको शेयर करना ताकि उनको भी पता लग जाए कि 2nd round में कौन-कौन से स्टूडेंट जो हैं वो participate कर सकते हैं। तो okay guys, thank you and good bye, मिलते हैं नेक्स्ट video में।